हेलो फ्रेंड्स, आप सबका मेरे Tukku's Kitchen में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाते हैं चटपटा सा दस मिनट में टेस्टी सा नाश्ता। नाश्ते में बनाएंगे हम खस्ता करारी पूड़ी और आलू मटर की सूखी सब्जी। तो पहले हम बनाएंगे सब्जी, उसके लिए हमने कढ़ाई में ले लिया तेल। इसमें डालेंगे थोड़ा सा हम जीरा, चार पांच सूखी मिर्ची तोड़ के डाल दी हमने। मिर्ची और जीरा हमारा चटक गया। इसमें डाल दिया हमने थोड़ी सी मटर। मटर को थोड़ी देर हम फ्राई कर लेंगे अच्छे से। मटर हमारा फ्राई हो गया है। इसमें हम डाल देंगे आलू बॉयल। तो आलू को हम कट नहीं करेंगे, हाथों से ही मैश करके डालेंगे। हाथों से मैश करके डाले हुए आलू बहुत अच्छे लगते हैं सब्जी में। और ये सब्जी दस मिनट से भी कम टाइम में बन के तैयार हो जाती है। क्योंकि इसमें दोस्तों सर्दियाँ बहुत पड़ रही हैं, तो सर्दियों में बहुत देर तक किचन में काम करने का मन करता नहीं है, तो इसलिए झटपट से बनाते हैं ये नाश्ता हम। तो देखिए हमने सारे आलूओं को डाल दिया कढ़ाई में और इनको हम कर देंगे खूब बढ़िया से मिक्स मिक्स। तो हमने अपने आलूओं को कर दिया अच्छे से मिक्स। और इसमें डाल देंगे हम थोड़े से मसाले। हमने डाल दी हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद के। तो अब इन सबको हम अच्छे से कर देंगे मिक्स मिक्स। दोस्तों आप लोग मेरी फुल वीडियो देखा करिए, मेरे व्यू बहुत कम आ रहे हैं, प्लीज़ आप लोग मुझे सपोर्ट करिए। और आप लोगों को मेरी रेसिपी ज़रा भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अपनी सब्जी को हम ढक के पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। और इधर हम आटा लगा लेंगे। तो हमने दो कटोरी आटा ले लिया, इसमें थोड़ा डाला हमने अजवाइन, थोड़ा सा रिफाइन ऑयल डाल दिया है, थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार, और दो चम्मच सूजी डाल दी इसमें हमने। और अब इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के अचार का मसाला, क्योंकि हम achari khasta Puri बना रहे हैं तो अचार का मसाला तो ज़रूरी है। और जिसमें हमने सूजी डाली है उससे पूड़ियाँ बहुत खस्ता और क्रिस्पी बनेंगी। तो इसका हम बढ़िया एक सॉफ्ट सा डो लगा के रख देंगे, क्योंकि सूजी डाली है, सूजी हमारी थोड़ी सी फूलेगी तो आटा हमारा थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। तो ये देखिए हमने अपने आटे को लगा लिया है और ऊपर से इसमें हम थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर देंगे और इसको हम अच्छे से मसल देंगे। मसल के इसको हम दस मिनट के लिए रख देंगे रेस्ट पे, ताकि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए। तो ये देखिए दोस्तों हमारा आटा दस मिनट रेस्ट कर चुका है। इसको एक बार हम फिर से मसल लेंगे और इसमें से थोड़ी सी हम लोई तोड़ लेंगे और इसको हम बेल के और इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे पूड़ी के लिए। और इसकी हम और अब इसकी हम छोटी छोटी सी पूड़ियाँ बेल के रख लेंगे। और इधर अपनी हम सब्जी को भी एक बार खोल के देख लेते हैं। तो सब्जी हमारी खूब बढ़िया से फ्राई हो रही है। आलू तो हमारे पहले से बॉयल थे और मटर भी हमने पहले ही डाल दी थी, तो मटर भी हमारे अच्छे से फ्राई हो गई है। तो इनको एक बार हम फिर से अच्छे से चला लेते हैं। जो एक आध पीस हमारे आलू के रह गए हैं उनको भी हम फोड़ देते हैं। और अब इसमें डाल देंगे हम आधा चम्मच अमचूर पाउडर, इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। और थोड़ी सी डालेंगे कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके। और इन सबको खूब बढ़िया से हम कर देंगे मिक्स मिक्स। तो एक बार ये सब्ज़ी बना के खाना तो बनता है ठंडियों में, क्योंकि मटर भर भर के आ रही मार्केट में और बहुत टेस्टी लगती है। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इसको फाइनल टच हम देंगे हरी धनिया से। तो हमने इसमें खूब सारी डाल दी हरी धनिया और इसको भी कर देंगे हम खूब बढ़िया से मिक्स मिक्स। तो देखिए हमारी सब्ज़ी बन के हो गई तैयार।
तब यहाँ पे हम फ्लेम को कर देंगे बंद और अब इस अब इस सब्ज़ी को हटा के हम इस पर रखेंगे कढ़ाई और कढ़ाई में डालेंगे हम थोड़ा सा तेल। और तेल हमारा को बढ़िया से गर्म हो गया है और जो हमने पूड़ियाँ बेल के रखी थी, अपनी पूड़ियों को हम बढ़िया से सेक लेंगे। तो देखिए हमारी पूड़ियाँ कितनी बढ़िया मोटी मोटी सी पूड़ियाँ हमारी बन रही हैं। तो जो हमने इसमें सूजी डाली थी ना, उससे ये पूड़ी हमारी बहुत क्रिस्पी और क्रंची बनेंगी। तो एक बार तो सूजी वाली पूड़ी बना के खाना बनता है तो एक बार बना के खाना ज़रूर आप लोग, मज़ा ही आ जाएगा। तो ये देखिए हमारी पूड़ियाँ कितनी मोटी मोटी सी बनी हैं। तो ऐसे ही अपनी हम सारी पूड़ियों को सेक लेते हैं एक एक करके। दोस्तों, आज का चैलेंज मुझे मेरी बेटी ने दिया था कि मैं छुट्टी आके आपको सरप्राइज़ दी हूँ तो आप भी मुझे कुछ दस मिनट में टेस्टी सा और चटपटा सा नाश्ता बना के खिलाइए। और ये नाश्ता मेरी बेटी को बहुत पसंद है। तो मैंने अपनी बेटी के लिए दस मिनट में ये पूरी सब्ज़ी बना के उसको खिला दिया। मेरी बेटी खुश हो गई। मेरी बेटी जो है जद्दा से आई थी फ़्लाइट करके, तो आज ही वो आई तो उसने मुझे सरप्राइज़ दिया। तो मैं तो मैंने अपनी बेटी को भी दस मिनट में गर्मा गर्म मसाले वाली पूड़ी खिला के और आलू मटर की सूखी सब्ज़ी खिला के अपनी बेटी को मैंने खुश कर दिया। मेरी बेटी खुश होकर खाई ये नाश्ता। तो मुझे लगा आप लोग साथ भी नाश्ता शेयर करना चाहिए, तो इसलिए मैंने आज achari masala Puri और आलू मटर की सूखी सब्ज़ी आप लोगों के साथ बना के शेयर किया है। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी ज़रा भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। लेकिन एक बार बना के खाना तो बनता है, बना के खाइए, मज़ा आ जाएगा। मज़ा ना आ जाए तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन यकीन मानिए आपको ये नाश्ता खा के ना बहुत मज़ा आने वाला है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.